चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं? मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? आठ। आठ हड्डियां होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। मानव खोपड़ी में आठ हड्डियां होती हैं। मनुष्य का हृदय कितनी बार धड़कता है? मनुष्य का हृदय धड़कता है बहत्तर बार, एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। और ये धड़कन किसके द्वारा की जाती है? किस टेस्ट, मनुष्य के हृदय की धड़कन का टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा, ये भी क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है, तो ईसीजी के द्वारा मनुष्य के हृदय की गतिविधि को देखा जाता है। और मनुष्य के हृदय की गतिविधि के लिए टेस्ट होता है ईसीजी, जिसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के द्वारा मनुष्य के हृदय की गतिविधि को देखा जाता है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। स्वस्थ मनुष्य की श्वसन दर लगभग कितनी होती है? स्वस्थ मनुष्य की श्वसन दर लगभग होती है सोलह से अठारह बार। सोलह से अठारह बार स्वस्थ मनुष्य की श्वसन दर होती है। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क का वजन कितना होता है? मस्तिष्क का वजन कितना होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेरह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम। स्वस्थ मनुष्य के मस्तिष्क का वजन होता है तेरह सौ पचास ग्राम से चौदह सौ, चौदह सौ ग्राम तक स्वस्थ मनुष्य के मस्तिष्क का वजन होता है। मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कहाँ होती है? मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कहाँ होती है? जांघ में होती है। हड्डी का नाम होता है फीमर। और सबसे छोटी हड्डी कहाँ पर होती है? छोटी हड्डी होती है कानों में। इसका नाम क्या होता है? स्टेपिज इसका नाम होता है, या फिर आप स्टेप्स भी कह सकते हैं, कहीं कहीं स्टेप्स भी लिखा होगा। और सबसे छोटी पेशी कहाँ पर होती है? सबसे छोटी पेशी भी कानों में होती है, जिसका नाम होता है स्टेपीडियस। स्टेपीडियस सबसे छोटी पेशी होती है जो कि कानों में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी, जो कि मैंने पहले ही बताया है, कहाँ होती है? मध्य कर्ण में होती है, कानों में होती है, जिसका नाम क्या है? स्टेपी जिसका नाम है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कहाँ होती है? मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी होती है जबड़े में। जबड़े की हड्डी मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी मानी जाती है। शरीर का सबसे कठोर तत्व कौन सा माना जाता है? शरीर का सबसे कठोर तत्व माना जाता है एनामिल। एनामिल शरीर का सबसे कठोर तत्व माना जाता है। मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन क्या कहलाता है? मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? केलोलॉजी। केलोलॉजी मनुष्य के शरीर, मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन कहलाता है। मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन केलोलॉजी के थ्रू किया जाता है। केलोलॉजी में मनुष्य के सौंदर्य का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? सामान्य मनुष्य का रक्तचाप होता है एक सौ बीस से एक सौ बीस बटा अस्सी मिमी। एक सौ बीस से अस्सी मिमी होता है सामान्य मनुष्य का रक्तचाप।
अगला क्वेश्चन है, शरीर में रक्त परिभ्रमण में कितना समय लगता है? शरीर में रक्त परिभ्रमण में कितना समय लगता है? राइट आंसर होगा 23 सेकेंड, 23 सेकेंड शरीर में रक्त परिभ्रमण में समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? मानव शरीर में जल की मात्रा देखिए अप्रोक्सीमेटली कितनी होती है? 70% होती है। तो इसके अकॉर्डिंग राइट आंसर क्या हो जाएगा? 65 से 80% मानव शरीर में जल की मात्रा होती है। रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होता है? जो रक्त की मात्रा होती है वो शरीर के भार का 7% होता है। यानी आपकी बॉडी जितनी भी होगी उसमें से 7% आपका रक्त होगा। अगर मान लीजिए आपकी बॉडी कितनी है, 100 किलोग्राम की है, तो आप, आपके बॉडी में रक्त कितना होगा? 7 किलोग्राम आपके बॉडी में रक्त होगा, ब्लड होगा। अगर आपकी बॉडी 50 किलोग्राम की है तो आपकी बॉडी में 3.5 किलोग्राम रक्त होगा, उसका भार होगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में रक्त की मात्रा कितनी होती है? मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है, देखिए मनुष्य में रक्त की मात्रा कितनी होती है? 5 से 6 लीटर। मनुष्य में रक्त की मात्रा 5 से 6 लीटर होती है। अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त, इसका मतलब क्षारीय का पीएच मान क्या होता है? मानव रक्त जो होता है वो कैसा होता है? क्षारीय होता है। इसका पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान होता है 7.4, 7.4 पीएच मान होता है, इसीलिए क्षारीय होता है। अगर 7 से कम होता है तो वो क्या होता है? अम्लीय होता है। अगला क्वेश्चन है, रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा है? रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा है? तो रक्त को शुद्ध कौन करता है? वृक्क यानी किडनी रक्त को शुद्ध करता है। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कण का जीवन, जो लाल रक्त कणिकाएं यानी आरबीसी होती हैं, इनका जीवन काल कितने दिन का होता है? लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है 20 से 120 दिन का। श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है 2 से 4 दिन का श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है। मतलब क्या होता है? डब्ल्यूबीसी, इनका जीवन काल कितना होता है? 2 से 4 दिन का। और आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? आरबीसी का जीवन काल होता है 20 से 120 दिन का जीवन काल होता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वदाता रक्त समूह यानी यूनिवर्सल डोनर कौन सा है? यूनिवर्सल डोनर कौन सा है? ओ, ब्लड ग्रुप ओ होता है। ये कौन होता है? सर्वदाता रक्त समूह होता है, मतलब सभी को रक्त दे सकता है। इसमें भी अगर बात करें तो ओ निगेटिव सबसे ज्यादा रक्त सभी को दे सकता है और ओ पॉजिटिव ओ निगेटिव को रक्त नहीं दे सकता है, तो इसीलिए ओ निगेटिव जो होता है ये सभी को दे सकता है और ले केवल ओ निगेटिव से ही सकता है, ना कि ओ पॉजिटिव से भी नहीं ले सकता है। तो ओ निगेटिव अगर ऑप्शन में दिया जाए तो ओ निगेटिव पर आप टिक लगाइए। ओ निगेटिव क्योंकि सर्वदाता रक्त समूह होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वग्राही रक्त समूह यानी यूनिवर्सल रिसेप्टर कौन होता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए बी। ए बी जो ब्लड ग्रुप होता है, ए बी, यह ब्लड ग्रुप सभी से खून ले सकता है, ब्लड ले सकता है सभी से, चाहे वो ओ हो, ओ पॉजिटिव हो, ओ निगेटिव हो, या फिर बी पॉजिटिव हो, बी निगेटिव हो, ए पॉजिटिव हो, ए निगेटिव हो, या फिर ए बी निगेटिव हो या ए बी हो, ब्लड ग्रुप ए बी पॉजिटिव हो, सभी से ब्लड ग्रुप ले, ब्लड ले सकता है ए बी। अगला क्वेश्चन है, भोजन का पाचन क्रिया, भोजन के पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होता है? भोजन की पाचन क्रिया यह मुख से ही प्रारंभ हो जाती है। भोजन की जो पाचन क्रिया होती है वो मुख से प्रारंभ हो, हो जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफी। अगला क्वेश्चन है, पचे हुए भोजन का अवशोषण किस आंत में होता है? पचे हुए भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। देखिए जो भी भोजन पच जाता है इसका जो अवशोषण होता है वो छोटी आंत में होता है। छोटी आंत में पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है। अगला क्वेश्चन है, पित्त यानी बाइल किस अंग द्वारा स्रावित होता है? पित्त यानी बाइल किस अंग द्वारा स्रावित होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यकृत द्वारा स्रावित होता है। देखिए दोनों जगह यकृत है, यहाँ पर आप मान लीजिए इनमें से कोई नहीं, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा स्रावित होता है? यकृत द्वारा पित्त स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का क्या नाम है? देखिए पूछा गया है सबसे बड़ी ग्रंथि का क्या नाम है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या होता है? यकृत होता है। यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। देखिए ग्रंथि की बात की जाए तो यकृत, अगर सबसे बड़ी हड्डी की बात की जाए तो कौन सी होगी? फीमर। कहाँ पर पाई जाती है? जांघों में पाई जाती है। सबसे छोटी हड्डी की बात की जाए तो कौन सी होगी? स्टेपिज। कहाँ पाई जाती है? कानों में पाई जाती है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत। और सबसे छोटी पेशी कहाँ पर होती है? वो भी कानों में पाई जाती है, जिसका नाम होता है स्टेपीडियस। स्टेपीडियस का नाम होता है। तो ये आपको याद रखना होगा। इसके बारे में इन सभी के बारे में पहले से ही डिस्कस कर चुके हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? त्वचा। त्वचा शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है। देखिए पूरी बॉडी में आपको त्वचा पाई जाती है, तो सबसे बड़ा अंग कौन सा हुआ? त्वचा। स्किन आपकी सबसे बड़े अंग हो, सबसे बड़ा अंग होता है ह्यूमन बॉडी में। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटी ग्रंथि का नाम क्या होता है? सबसे छोटी ग्रंथि का नाम क्या होता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पिट्यूटरी ग्रंथि। पिट्यूटरी ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि का नाम होता है। सबसे छोटी ग्रंथि का नाम क्या होता है? पिट्यूटरी ग्रंथि। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मानव शरीर का तापमान कौन नियंत्रित करता है, मानव शरीर का तापमान कौन नियंत्रित करता है, कौन सी ग्रंथि नियंत्रित करती है? तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस उसका राइट आंसर होगा। शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। टेम्परेचर को कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है। और सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि होती है। अगला क्वेश्चन है, रक्तचाप मापने का यंत्र कौन सा होता है? स्पिग्मोमैनोमीटर रक्तचाप मापने का यंत्र होता है, जिसका जो आप कहते हैं कि ब्लड प्रेशर नपवाना है तो किससे नपवाते हैं आप? उस ग्रंथ का नाम, यंत्र का नाम होता है स्पिग्मोमैनोमीटर। स्पिग्मोमैनोमीटर, इसके द्वारा रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं? मनुष्य में 12 जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं। मनुष्य यानी ह्यूमन बॉडी में कितनी जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं? 12 जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? 206। 206 होती है शरीर में कुल हड्डियों की संख्या। और यहीं पर बात करें सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर सबसे बड़ी हड्डी है, जो कि आपका ये रिवीजन हो रहा है। देखिए फीमर सबसे बड़ी हड्डी है और सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपिस सबसे छोटी हड्डी है। फीमर आपकी कहाँ पाई जाती है? ये आपकी जांघ में पाई जाती है। और स्टेपिस कहाँ पाई जाती है? ये आपके कान में पाई जाती है। सभी के कानों में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टेपिज। और सभी के जांघ में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? फीमर। फीमर सबसे बड़ी हड्डी होती है। और टोटल हड्डी कितनी होती है बॉडी में? 206 टोटल हड्डी होती है बॉडी में। अगर आपसे, आपके लिए क्वेश्चन है, आप कमेंट में बताइए कि मनुष्य के शरीर में हड्डियाँ कितनी होती हैं? 206। तो व्यक्ति जो बच्चा होता है, एक चिल्ड्रन होता है, चाइल्ड होता है, चाइल्ड में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, ये कमेंट में आप बताएगा, बताइएगा। कमेंट में बताइएगा कि बच्चों में हड्डियों की संख्या कितनी होती है। इसका राइट आंसर आपको कमेंट में बताना है कि बच्चों में हड्डियों की संख्या कितनी होती है। अगला क्वेश्चन है, मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? देखिए हड्डियाँ अलग होता है, हड्डियाँ मतलब बोन और मांसपेशियाँ मतलब मसल, तो मांसपेशियों की संख्या कितनी होती है ये आपको बताना है। देखिए बोन की हड्डी, बोन की संख्या कितनी होती है? 206। 206 बोन की संख्या होती है। और मांसपेशियों यानी मसल्स की संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा छह सौ उनतालीस। छह सौ उनतालीस मनुष्य के शरीर में मांसपेशियों की संख्या होती है। लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? लार में पाया जाने वाला एंजाइम होता है टाइलिन। जो हमारी लार निकलती है, जब आप देखा होगा आपने कि जब कोई अच्छा या स्वादिष्ट खाना दिख जाता है तो लार से निकलने लगती है, तो उसमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है? उसमें पाया जाता है दोस्तों टाइलिन पाया जाता है। टाइलिन पाया जाता है एंजाइम के रूप में। अगला क्वेश्चन है, लिंग निर्धारण होता है। लिंग निर्धारण किसके द्वारा होता है? पुरुष क्रोमोसोम पर ये निर्धारण होता है कि लिंग कौन सा होना चाहिए। तो पुरुष क्रोमोसोम गुणसूत्र यानी गुणसूत्र भी कहते हैं। पुरुष में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? छियालीस होती है। पुरुष में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस होती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय में कितनी कोष्ठीय, मनुष्य के हृदय में कितनी कोष्ठीय होती हैं? तो मनुष्य के हृदय में चार कोष्ठीय होती हैं, चार कोष्ठ होते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में गुणसूत्रों यानी क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? क्रोमोसोम की संख्या होती है छियालीस। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है? शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का नाम है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। अगला क्वेश्चन है, शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी बीस। शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? बीस होती है। शरीर में प्रतिदिन लगभग कितना मूत्र बनता है? शरीर में लगभग प्रतिदिन एक से आधा लीटर मूत्र बनता है, मतलब आधे लीटर से एक लीटर के बीच में मूत्र शरीर में बन जाता है। अगला क्वेश्चन है, मूत्र किस कारण दुर्गंध देता है? तो मूत्र दुर्गंध देने का कारण है, मूत्र के दुर्गंध देने का कारण है यूरिया। यूरिया के कारण मूत्र दुर्गंध देता है। मानव मूत्र जो कि अम्लीय होता है, इसका पीएच मान कितना होता है? मानव मूत्र का पीएच मान होता है छह। अम्लीय क्यों होता है? क्योंकि ये सात से कम होता है। विटामिन ए संचित रहता है। विटामिन ए कहाँ पर संचित रहता है? ये यकृत में। यकृत में विटामिन ए संचित रहता है। अगला क्वेश्चन है, शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? शरीर का सामान्य तापमान होता है अट्ठानवे दशमलव छह डिग्री फारेनहाइट, या फिर आप कह सकते हैं इसी को सैंतीस डिग्री सेल्सियस, या फिर आप कह सकते हैं इसी को तीन सौ दस केल्विन, तीन सौ दस केल्विन। देखिए तापमान की ही इकाइयां हैं, एक फारेनहाइट हो गया, एक सेल्सियस हो गया, केल्विन हो गया। तो अगर आप क्वेश्चन में ऑप्शन दिए गए फारेनहाइट से रिलेटेड तो अट्ठानवे दशमलव छः हो जाएगा, अट्ठानवे दशमलव छः हो जाएगा। अगर डिग्री सेल्सियस में दिया गया तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस, अगर केल्विन में दिया गया तो तीन सौ दस केल्विन हो जाएगा आंसर। इसी के साथ में क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है, जो कि मैं पहले ही बता चुका हूं, कि मानव शरीर में तापमान को नियंत्रित कौन करता है, कंट्रोल कौन करता है, कौन सी ग्रंथि कंट्रोल करती है। राइट आंसर क्या बताया था? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस इसका राइट आंसर बताया था, हाइपोथैलेमस ये इसका राइट आंसर होगा। मतलब अगर पूछा जाए कि मानव शरीर में तापमान को नियंत्रित कौन करता है, हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है।
अगला क्वेश्चन है, शरीर में टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? शरीर में टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? पैरों में पाई जाती है टीबिया नामक हड्डी। आपके सुविधा अनुसार आपके लिए एक सुविधा ये भी है कि ये इसके बाद में आपका वीडियो एक बनेगा हड्डियों से रिलेटेड, बोन से रिलेटेड एक वीडियो बनेगा कि कौन सी हड्डी कहाँ पाई जाती है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। काफ़ी क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, काफ़ी एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते हैं, तो हड्डियों से रिलेटेड क्वेश्चन बना दिया, एक पूरा सेट बना दिया जाएगा जिसमें ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटीन से होता है। प्रोटीन से शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है। मस्तिष्क का बड़ा भाग क्या कहलाता है? मस्तिष्क का बड़ा भाग कहलाता है सेरिब्रम, जिसे हम प्रमस्तिष्क कहते हैं। प्रमस्तिष्क मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कहलाता है सेरिब्रम। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि मस्तिष्क की गतिविधियों को किसके द्वारा के कौन मस्तिष्क की गतिविधियों का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? मस्तिष्क की गतिविधियों का पता लगाने के लिए ईईजी टेस्ट किया जाता है। ईईजी का मतलब होता है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम मस्तिष्क की गतिविधियों का गतिविधियों के ऊपर टेस्ट किया जाता है कि क्या-क्या गतिविधियां हो रही हैं। अगला क्वेश्चन है, किस अंग द्वारा इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है? किस अंग द्वारा इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? अग्नाशय। और इसे किस नाम से और जानते हैं? पेनक्रियाज नाम से जानते हैं। पेनक्रियाज भी इसे कहते हैं। इंग्लिश नाम किसका क्या होता है? पेनक्रियाज। पेनक्रियाज से इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि आँसू स्रावित करती है? मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि है आँसू स्रावित करती है? तो लेक्राइमल, लेक्राइमल ये आँसू स्रावित करती है। मानव शरीर में ये ग्रंथि का नाम है लेक्राइमल, जो कि आँसू स्रावित करती है। अब क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि आँसू कहाँ से निकलते हैं? आंखों से। तो आंखों में जो प्रतिबिंब बनता है वो कहाँ पर बनता है? रेटिना में बनता है। आंखों में प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है? रेटिना में बनता है। और नेत्रदान में कौन सा हिस्सा प्रयोग किया जाता है आंखों का? कार्निया प्रयोग किया जाता है। आंखें दान करने के लिए कार्निया दान की जाती है, पूरी आंख नहीं दान की जाती है। इसके बाद में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जो भी रोशनी हमारी आंखों पर पड़ती है तो उसको कंट्रोल कौन करता है? तो उसको कंट्रोल करता है आइरिस, कंट्रोल करता है। उसको कौन कंट्रोल करता है? आइरिस उसको नियंत्रण करता है, जो भी रोशनी हमारी आंखों में पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा लवण हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? दोस्तों पाया जाता है calcium phosphate. Calcium phosphate, phosphate हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है। और इसके लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? इसके लिए बीएमडी टेस्ट किया जाता है। बीएमडी का मतलब होता है बोन मिनरल डेंसिटी, मतलब हड्डियों में कैल्शियम का पता लगाने के लिए बीएमडी टेस्ट किया जाता है, बोन मिनरल डेंसिटी। और कैल्शियम फास्फेट का फार्मूला क्या होता है? सी ए थ्री, सी ए थ्री और पी ओ फोर का होल ट्वाइस। ये कैल्शियम फास्फेट का फार्मूला होता है, केमिकल नेम होता है, ये भी आप याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, बीएमडी टेस्ट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बीएमडी टेस्ट का प्रयोग किया जाता है अस्थि के लिए। बीएमडी मतलब बोन मिनरल डेंसिटी, मतलब अस्थियों में कैल्शियम का पता लगाने के लिए बीएमडी टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। इससे पहले मैंने दो टेस्टों के बारे में और बताया, जिसमें पहला टेस्ट क्या था, ईईजी, ईईजी और ईसीजी, इन दो टेस्टों के बारे में बताया। आप कमेंट करके बताइए ये दोनों टेस्ट कहाँ-कहाँ के लिए किए जाते हैं, कौन सा टेस्ट मस्तिष्क के लिए किया जाता है, कौन सा टेस्ट हृदय की गति के लिए किया जाता है, कौन सा मस्तिष्क की गतिविधियों के लिए किया जाता है, कमेंट में हमें जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग उपयोग किया जाता है? इससे पहले मैंने इसके बारे में भी डिस्कस किया है, तो ये भी आप कमेंट बताइए कि नेत्रदान के लिए कौन सा भाग उपयोग किया जाता है। और साथ ही साथ में हमें ये भी बताइए कि रोशनी को नियंत्रण कौन करता है, आंखों में हमारी जो रोशनी पड़ती है इसको नियंत्रण कौन करता है, और इसके बाद में जो नेत्रदान के लिए कौन सा अंग प्रयोग, आंख का कौन सा भाग प्रयोग किया जाता है ये भी बताइएगा। और हम जो भी देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है ये भी बताइएगा कि प्रतिबिंब किस जगह पर बनता है, ये भी मैंने बताया पिछले क्वेश्चंस में, तो ये आप कमेंट में हमें बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है? लिम्फोसाइट होती है। लिम्फोसाइट सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी होती है। इसी के साथ में आपको अलग से तीन क्वेश्चन बताने हैं, ऑप्शन आपके यही रहेंगे, ऑप्शन आपके रहेंगे यही रहेंगे, और उनमें से आपको क्वेश्चन कौन-कौन से बताने हैं। पहला क्वेश्चन बताना है कि डब्ल्यूबीसी का, डब्ल्यूबीसी का रासायनिक नाम क्या होता है, डब्ल्यूबीसी का अन्य नाम क्या है। इसके साथ में दूसरा क्वेश्चन बताना है आरबीसी का अन्य नाम क्या है। ये ऑप्शन यही रहेंगे आपके, इसमें बताना है। और तीसरा क्वेश्चन बताना है प्लेटलेट्स का क्या नाम है, अन्य नाम क्या है, प्लेटलेट्स का अन्य नाम क्या है, यानी रासायनिक नाम क्या है। ये तीन क्वेश्चन आपको बताने हैं और ऑप्शन आपके सेम रहेंगे, जिसमें से आपका एक ऑप्शन कट भी जाएगा, लिम्फोसाइट। देखिए कुछ सरलता कर दी मैंने, तो यहाँ पर लिम्फोसाइट कट जाएगा। यहाँ आपको ये मैचिंग करनी है कि कौन सा कहाँ पर जाएगा, डब्ल्यूबीसी के लिए कहाँ जाएगा, आरबीसी के लिए कहाँ जाएगा और प्लेटलेट्स के लिए कहाँ जाएगा। तो ये आपको बताना है कि कौन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए ये सब आपको हमें कमेंट में बताना है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल पर बने रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।